स्वागत है आपका आज के एपिसोड में। चलिए शुरुआत करते हैं पिछले अभ्यास प्रश्न के साथ। Jal Jeevan Mission किस वर्ष लॉन्च किया गया था? ए 2006, बी 2010, सी 2014 या डी 2019। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प डी 2019। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। शुरुआत 15 अगस्त 2019, उद्देश्य कार्यात्मक घरेलू नल कनेक्शन के माध्यम से वर्ष 2024 तक प्रत्येक ग्रामीण परिवार को प्रति व्यक्ति प्रतिदिन 55 लीटर जल उपलब्ध कराना। क्रियान्वयन जल शक्ति मंत्रालय, नोडल मंत्रालय। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के एपिसोड की पहले प्रश्न के साथ। निम्नलिखित में से कौन सा राज्य पिरुल लाओ पैसे पाओ पहल शुरू करने जा रहा है? A Uttarakhand, B Himachal Pradesh, C Rajasthan, D Bihar. इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प ए उत्तराखंड। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। हाल ही में उत्तराखंड सरकार ने सर्वोच्च न्यायालय को सूचित किया कि वनाग्नि की आपात स्थिति पर अब नियंत्रण कर लिया गया है। मुख्यमंत्री ने वनों से पिरुल यानी चीड़ की पत्तियां एकत्र करने के लिए एक कुशल रणनीति की आवश्यकता पर बल दिया। उन्होंने सभी प्रदेशवासियों से पिरुल संग्रहण और आसपास के वनों की सुरक्षा के व्यापक अभियान में भाग लेने का आग्रह किया। इसके अतिरिक्त उन्होंने उल्लेख किया कि सरकार चीड़ की पत्तियों के संग्रह को प्रोत्साहित करने और वनाग्नि पर नियंत्रण के लिए पिरुल लाओ पैसे पाओ पहल लागू कर रही है। इस मिशन के तहत वनाग्नि को कम करने के उद्देश्य से पिरुल को संग्रहण केंद्र पर पचास रुपए प्रति किलो की दर से खरीदा जाएगा। अगला प्रश्न है, भारतीय वायुसेना यानी आईएएफ दिवस कब मनाया जाता है? ए पाँच मार्च, बी पंद्रह जून, सी पच्चीस अगस्त, डी आठ अक्टूबर। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प डी आठ अक्टूबर। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। भारतीय वायुसेना की स्थापना वर्ष 1932 में द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान जापान के खिलाफ युद्ध में यूनाइटेड किंगडम के रॉयल एयरफोर्स का समर्थन करने के लिए की गई थी। भारत द्वारा जापानी सेना को आगे बढ़ने से रोकने के लिए आईएएफ का उपयोग बर्मा में जापानी ठिकानों को निशाना बनाने के लिए किया गया था। वर्ष 1945 में किंग जॉर्ज छह ने आईएएफ की उपलब्धियों के सम्मान में इसे रॉयल उपाधि प्रदान की। वर्ष 1950 में भारत के गणतंत्र बनने के बाद इस मानद उपाधि को समाप्त कर दिया गया। राष्ट्र की स्वतंत्रता के बाद यह वर्ष 1950 में भारतीय वायुसेना के रूप में विकसित हुई। भारतीय वायुसेना दिवस 8 अक्टूबर को मनाया जाता है। अगला प्रश्न है, Yellow Headed Tortoise यानी पीले सिर वाले कछुए की आईयूसीएन रेड लिस्ट में क्या स्थिति है? ए डेटा अपर्याप्त, बी कम चिंतनीय, सी गंभीर रूप से संकटग्रस्त, डी संकटग्रस्त। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प सी गंभीर रूप से संकटग्रस्त। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। उत्तराखंड के वनों में लगी आग राज्य के समृद्ध वन्य जीवन को खतरे में डाल रही है, जिसमें बाघ, हाथी, तेंदुए, साथ ही पक्षियों और सरीसृपों की एक बड़ी श्रृंखला शामिल है। पारिस्थितिकीय तंत्र पर गंभीर प्रभाव पड़ रहा है, विशेषकर पक्षियों और सरीसृपों के लिए स्थिति गंभीर बन चुकी है, जिन्हें अपनी सीमित गतिशीलता के कारण आग से बचकर भागने में कठिनाई हो रही है। पर्यावरण फोटोग्राफर के अनुसार वनाग्नि के कारण घोंसला बनाने वाले पक्षियों सहित कई पक्षी प्रजातियों की भयंकर हानि हुई है। वन संरक्षण अनुसंधान गंभीर रूप से संकटग्रस्त Yellow Headed Tortoise के बारे में चिंतित हैं, क्योंकि वनाग्नि के दौरान इन्हें खतरा बढ़ जाता है जब ये सूखे साल के पत्तों के नीचे आश्रय ढूंढते हैं। पहले से ही इनकी घटती जीव संख्या को देखते हुए इन कछुओं की थोड़ी सी भी संख्या के नष्ट होने से इस प्रजाति के अस्तित्व पर गंभीर प्रभाव पड़ सकता है। Yellow Headed Tortoise, वैज्ञानिक नाम इंडोटेस्टुडो एलोगेंट, सामान्य नाम इलोंगेटेड टॉर्टोइज, पीला कछुआ और साल वन कछुआ। अगला प्रश्न है, भारत में निम्नलिखित में से किस राज्य में हाथियों की जीव संख्या सबसे अधिक है? A Bihar, B Karnataka, C Chhattisgarh, D Jharkhand. इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प बी कर्नाटक। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। हाथी भारत का प्राकृतिक विरासत पशु है। हाथियों का संबंध किस्टोन प्रजाति से है। वे वन पारिस्थितिकी तंत्र के संतुलन और स्वास्थ्य को बनाए रखने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। हाथियों की असाधारण बुद्धिमत्ता उनकी सबसे प्रमुख विशेषता है। इनका मस्तिष्क स्थल पर पाए जाने वाले किसी भी पशु के मस्तिष्क के आकार की तुलना में सबसे बड़ा होता है। प्रोजेक्ट Elephant के वर्ष 2017 की गणना के अनुसार भारत में सबसे अधिक जंगली एशियाई हाथी पाए जाते हैं, जिनकी अनुमानित संख्या उनतीस हजार नौ सौ चौसठ है। यह इस प्रजाति की वैश्विक आबादी का लगभग 60% है। कर्नाटक में हाथियों की संख्या सबसे अधिक है, इसके बाद असम और केरल का स्थान है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी नदी भूमध्य सागर में गिरती है? A Nile, B Zambezi, C Congo, D Niger. इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प ए नील। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। भूमध्य सागर अटलांटिक महासागर का एक सागर है जो यूरेशिया और अफ्रीका महाद्वीपों के बीच स्थित है तथा लगभग पूरी तरह से भूमि से घिरा हुआ है। सीमावर्ती देश 21 देश, अल्बानिया, अल्जीरिया, बोस्निया और हर्जेगोविना, क्रोएशिया, साइप्रस, मिस्र, France, Greece, Israel, Italy, Lebanon, Libya, Malta, Monaco, Montenegro, Morocco, Slovenia, Spain, Syria, Tunisia तथा टर्की। यह पश्चिम में जिब्राल्टर जलडमरूमध्य द्वारा अटलांटिक महासागर से जुड़ा हुआ है। पूर्व में काला सागर के साथ डार्डानेल्स जलडमरूमध्य द्वारा और दक्षिण में स्वेज नहर के माध्यम से लाल सागर के साथ जुड़ा हुआ है। नील नदी भूमध्य सागर में गिरती है। अगला प्रश्न है, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष यानी आईएमएफ की स्थापना किस वर्ष की गई थी? ए 1923, बी उन्नीस सी 1944, डी 1968। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प सी 1944। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। आईएमएफ एक अंतर्राष्ट्रीय संगठन है जो वैश्विक आर्थिक विकास और वित्तीय स्थिरता को बढ़ावा देता है, अंतर्राष्ट्रीय व्यापार को प्रोत्साहित करता है तथा गरीबी को कम करने में सहायता करता है। इसकी स्थापना वर्ष 1945 में ब्रेटन वुड्स सम्मेलन से की गई थी। आईएमएफ का प्राथमिक उद्देश्य अंतर्राष्ट्रीय मौद्रिक प्रणाली की स्थिरता सुनिश्चित करना है। यह विनिमय दरों और अंतर्राष्ट्रीय भुगतान की प्रणाली है जो देशों को एक दूसरे के साथ लेन देन करने में सक्षम बनाती है। अंततः यह उन देशों की सरकारों के लिए अंतिम उपाय का ऋणदाता बन गया जिन्हें गंभीर मुद्रा संकट से जूझना पड़ा। अगला प्रश्न है, भारत किस वर्ष इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन फॉर माइग्रेशन यानी आईओएम का सदस्य राज्य बन गया? ए 2008, बी 2012, सी 2018, डी 2020। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प ए 2008। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। हाल ही में इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन फॉर माइग्रेशन ने वर्ल्ड माइग्रेशन रिपोर्ट 2024 लॉन्च की। द्वितीय विश्व युद्ध की उथल-पुथल के बाद यूरोप से प्रवासियों के आंदोलन के लिए अनंतिम अंतर सरकारी समिति के रूप में वर्ष 1951 में इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन फॉर माइग्रेशन या अंतर्राष्ट्रीय प्रवासन संगठन की शुरुआत हुई। वर्ष उन्नीस सौ बावन में इसका नाम P I C M M E से बदलकर intergovernmental committee for European migration यानी आई सी ई एम, वर्ष 1980 में इंटरगवर्नमेंटल कमेटी फॉर माइग्रेशन और अंततः वर्ष उन्नीस सौ नवासी में इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन फॉर माइग्रेशन कर दिया गया, जो एक प्रवासन एजेंसी के रूप में इसके विकास को दर्शाता है। वर्ष 2016 में आईओएम ने संयुक्त राष्ट्र के साथ एक समझौता किया जो एक संबंधित संगठन बन गया। सदस्य वर्तमान में इसके 175 सदस्य राज्य और 8 राज्य पर्यवेक्षक का दर्जा प्राप्त है। भारत 18 जून 2008 को आईओएम सदस्य राज्य बन गया। इसका मुख्यालय जिनेवा स्विट्जरलैंड में है। अगला प्रश्न है, Pushti Marg की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? A Nimbarka, B Chaitanya Mahaprabhu, C Madhvacharya, D Vallabhacharya. इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प डी Vallabhacharya. चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। 4 मई 2024 को मनाई जाने वाली Vallabhacharya जयंती प्रसिद्ध हिंद विद्वान और भगवान कृष्ण के भक्त श्री Vallabhacharya को समर्पित है। Vallabhacharya को वेदों और उपनिषदों का अच्छा ज्ञान था। उन्हें वल्लभ तथा महाप्रभु Vallabhacharya की उपाधि दी गई थी। Vallabhacharya ने शुद्ध अद्वैत या शुद्ध अद्वैतवाद का दर्शन प्रतिपादित किया। उन्होंने भारत के ब्रज क्षेत्र में कृष्ण केंद्रित पंथ वैष्णववाद के पुष्टि संप्रदाय की भी स्थापना की। Vallabhacharya का जन्म चौदह सौ उनासी ईस्वी में वाराणसी में एक तेलुगु ब्राह्मण परिवार में हुआ था। Vallabhacharya Pushti Marg नामक भक्ति संप्रदाय के संस्थापक थे। तो चलिए अंत में देखते हैं आज के अभ्यास प्रश्न को। फ्रेडरिक एडवर्ड क्लीमेंट के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सी प्रावस्थाएं किसी भी पारिस्थितिकी तंत्र या आवास में वनस्पति के अनुक्रमिक विकास की घोतक हैं? एक प्रवास, दो आस्थापन, तीन प्रतिक्रिया, चार स्थिरीकरण। नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। ए केवल एक और दो, बी केवल एक, तीन और चार, सी केवल दो और चार, डी उपरोक्त सभी। इस प्रश्न का उत्तर कमेंट बॉक्स में जरूर दें। आज के लिए बस इतना ही। धन्यवाद।
डियर व्यूअर्स, अपने एग्जाम की तैयारी को और बेहतर करने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें।